हेलो हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टियो ओन चैनल आर्जय मदुरा बहुत बहुत स्वागत है दिल से आपका आपके खुट के चैनल में आज की रीडिंग का कोश्चन है आपके परसन के दिल में इस वक्त आपको लेकर कौन सा इमोशन बहुत हाई चल रहा है प्यार का कुस् नफरत का कुछ तो अन्बन हुई है आप दोनों में कुछ तो खटपट हुई है कुछ तो किट-किट पिट-पिट हुई है तब ही आप ये रीडिंग देख रहे हैं और आज एंजल्स आपको ये बता ही देंगे कि आपके परसन के दिल में आपको लेकर कौन सा इमोशन हो सकता है temporary separation हो आप दोनों में हो सकता है temporary breakup हो आप दोनों में हो सकता है बहुत लंबे टाइम से no contact हो हो सकता है contact हो लेकिन फिर भी आप guess नहीं कर पारे कि उनके दिल में क्या चल रहा है आपको लेकर कौन सा emotion हाई है कोई बात नहीं ये रासफास हो जाएगा बस reading खुलने की देर है तो friends आज collective reading pick a pile हम करेंगे जिसमें मैं filter देती हूँ आपको और आज का filter है two of cups मतलब जिस pile में two of cups होगा उस pile की हम reading लेंगे पाइल वान पाइल टू तसल्ली से दोनों पाइल को देखिए meditate कीजिए angel से help मांगिए कि आपको पाइल सेलेक करने में मदद करें वैसे आप तभी पाइल सेलेक करेंगे जब आप actually situation में होंगे वरना आपकी situation इससे मिलती जुलती होगी लेकिन उसके results कुछ और होंगे पाइल वान पाइल जो two of cups तो friends आपने अपनी पाइल सेलेक कर ली है तो मैं open up करती हूँ पाइल वान चलिए पाइल वान में two of cups नहीं आया है इसलिए हम लेते है अब पाइल टू आपके person के दिल में दिमाग में आपको लेकर कौन सा emotion strong है इस वक्ति love, hatred की anger, प्यार, गुसा या फिर नफ्रत हम कुछ cards यहां से भी लेंगे सुभर्पल सकत away टा कुछ हम और कंपिया हम थार, आपके व्यां, आपके उना सेमे करें आपके परसन के दिल में क्या है? पहले तो हम देख लेए तेक कार्ड्स का जो एक एनरजी है वो कौन से है? अलोननेस्ट्री ओस पेंटिकल्स टैन ओफ स्वार्ड्स ये थोड़ा नेगेटिव कॉनोटेशन्स हैं फिर हम देखते हैं King of Wands, Page of Wands, Knight of Swords, Fool, Trust, Innocence, Garden and the Gate, Angel of Balance So many positive cards तो definitely आपके person के दिल में आपको लेकर hatred तो नहीं है, नफरत बिलकुल भी नहीं है यह देखते हैं situation क्या है कार्ड से मुझे एक चीज़ फिल होती है कि जो आपके person है उनको यह लगता है कि आप उनसे ज़्यादा time और activities को देते हैं और लोगों को देते हैं और दोस्तों को देते हैं या अपने रिष्टेदारों को देते हैं ऐसा उनके दिल में आता है आपको लेकर इसकी वज़े से उनके अंदर आपको लेकर जादा एंगर है और उनका नेचर कुछ ऐसा है कि वो जादा अपने दिल की बात बोलते नहीं है जादा अपने आपको एक्सपोस नहीं करते या बहुत जादा इंट्रोवर्ट है आपके person जितना आप बोल लेते हैं उतना आपके person नहीं बोल पाते हैं जितने आप एक carefree आपका जो nature है आप में innocence भी है आपका nature carefree भी है थोड़ा उनसे बचकाना है उनकी comparison में आपका nature थोड़ा सा बचकाना मुझे लगता है थोड़ा immature है जिसकी वज़े से आपके person अपने आपको खुलकर आपके सामने express नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको लगता है आप समझ ही नहीं पाएंगे वो क्या कहना चाहते हैं वो चाहते हैं कि आप उन पर जादा ध्यान दे आप उन पर जादा focus करें इसकी वज़ाए कि आप दूसरी activities या थर्ड पार्टी situation है लेकिन वो यह नहीं मैं कहते हैं कि आपकी life में कोई और person है लेकिन आप अपना time औरों को जादा देते हैं और अपनी activities को जादा देते हैं इनको निगले करते हैं आपको समझ नहीं आता कि आप ऐसा करें आपको इस चीज फील ही नहीं होती क्योंकि आप इतने अभी उस हिसाब से emotionally mature नहीं कि इस बात को समझ सके और आपके person इस बात को बहुत फील करते हैं पर अपने nature के चलते हैं वो आपसे कहने पाते हैं खुलकर जितना खुलकर आप अपने आपको उनके सामने express कर लेते हो आपके person नहीं कर पाते हैं आपको लगता है उनको trust issues है आपसे उनको trust issues नहीं है उनको अकेला पन बहुत लगता है इस relationship में उनको लगता है आप उन पर इतना ध्यान नहीं देते जितना कि वो आप पर देते हैं आपको लगता है वो आप पर ध्यान ने देते क्योंकि वो जादा बोलते नहीं है वो सिर्फ expression में आपके जितने फ्री नहीं है आपके जितना express नहीं कर पाते हैं बस यह है कि वो आप से चाहते हैं कि आप यह जितना बोलते हैं जितना कुछ अपने आपको express करते हैं उनको ले आप औरों को जितना वक देते हैं उतना उनको नहीं देते हैं और इस वज़े से थोड़े खीचे-खीचे रहने लगे हैं जो एक बैलेंस है रिलेशनिशिप का वो डिस्टर्ब मुझे दिख रहा है इंजल ऑफ बैलेंस इस डिस्टर्ब उनको समझ नहीं आता कि आप पूरी उनकी तरफ हैं कि आप दूसरी चीजों की तरफ जादा हैं उनको ये चीज नहीं समझ आता, garden and the gate कि आपका interest उनने है कि उनके अलावा हर चीज में interest है एक्चुली आपका nature भी innocent है आप the fool का जो influence है आपकी nature में, innocence का influence है लेकिन उसकी वज़ज़ से आपके person बहुत अकेले feel कर रहे है इस relationship में और उसकी वज़ज़ से उनके अंदर आपको लेकर anger है वो anger भी आपको खुल कर नहीं express कर पाते है क्योंकि उनकी जो emotional maturity है वो आपसे बहुत सादा है उनकी भी गलती है कि अगर वो खुल के आपसे communicate करें अपने मन की बात कि वो आपसे खुल कर ये कहे कि जितना वक्त आप और चीज़ों को देते हो आप मुझे तो दो तो शायद आप समझ भी पाए लेकिन आज इस card से आपको इतना तो समझ आ गया और अथा से आपके दिल में आपको लेकर Мाइंगर है अनका wordर फ्रप और ऑंकति इस में मीचारव है thołकर आमीनेटिंग है तो शर्प रहां पुद है कि तो फो बहुत सारे प्राब्लम सॉल्व हो जाते तो जो आप दोनों आपकी तरफ से जो बैलेंस है रिलेशन्शिप में वो मुझे उनकी नजर के साब से डिस्टरब दिख रहा है उनको लगता है आपका जुकाव और चीजों के तरफ जादा है और उनकी तरफ कम है और शायद ऐसा ह हो भी रहा होगा क्योंकि जब आपकी emotional maturity उनसे कम है तो शायद आप जाने अंजाने गलती कर भी रहे हैं हर बार हम यहीं क्यों सोचते हैं कि हमारा person ही गलत होता है हम ही सही होते हैं अगर हम थोड़ा ध्यान से meditate करें अपने आप पर ध्यान दे अपनी जितनी भी past present की activities है उन उनसे जादा दूसरी चीजों पर ध्यान देते हैं उनको neglect करते हैं आपको यह पता नहीं होता लेकिन आपसे शायद हो जाता है और इससे वह बहुत ही avoided फील करते हैं अलोन फील करते हैं आपको लगता हैं उनको trust issues है trust issues नहीं है वो बस इतना चाहते हैं आपको कि जितना time त feeling ही है आपके लिए जो anger में convert हो गई है तोस आपसे थोड़ा और importance चाहते हैं थोड़ी value चाहते हैं आपसे और कुछ नहीं लेकिन आप अपनी नादानी में यह चीज को समझ ही नहीं पा रहें शब्दों में तो आप उनको बहुत अच्छा अच्छा बोल लेते हो मना भी ल किजिए यह relationship में जो balance आपकी तरफ से गड़ बढ़ा रहा है उनकी नजर में मैं यह नहीं कह रही हूं कि आपने ऐसा किया है पर यह उनका कहना है कि आप ऐसा कर रहे हैं आप यह तो उस साइड यह तो इस साइड क्लियरली एक demarkation को रखिए कि जब आप उनके साथ होते हैं तो टोटली उनके साथ ही रहे हैं हो सकता है जब आप उनके साथ होते हैं तब भी आप दूसरे issues के बारे में बात कर रहे होते हैं कि यह करना है वो करना है इसके साथ जाना है वहां करना है मतलब आपकी बातों में आप बैठे उनके साथ हैं लेकिन बातें दूसरी बातों क आपके लिए तो फ्रेंड्स ओवरॉल पॉजिटिविटी जादा है इन कार्स में आपके परसन को आपके लिए प्यार बहुत जादा है लेकिन हाँ थोड़ा गुस्सा है और आपको वज़े भी पता चल गई है अब इसके बाद भी अगर आप इसके रिजॉल नहीं करते तो दीरे दीरे डिस्टिंस बढ़ता रहेगा दूरियां बढ़ती रहेंगी और शायद कभी भी आप रिलेशन्शिप से जस्टिस नहीं कर पाएंगे जब खो देंगे तब आपको तकलिफ होगी कि आपका परसन आपसे दूर हो गया अभी भी वक्त है इस रिलेशन्शिप को स समभाल लें लव यू, all the best, see you soon, bye bye, comment section में जरूर लिखिए कि आपने क्या करने का decision लिया है ताकि और viewers को भी से थोड़ी मदद मिलें, bye bye